हमारे साथ बातचित करने के लिए हैं साकेत मून, जेनी ओ एस्यू के पता दिकाईद झेनी ओस्यू के जो अध्यक्ष है उनके साथ भी जिस तरीके मार पीटाई हैं, हुई है और उसके बाद इस तरीके तश्वीरें आई हैं वो तश्वीरें बहुत डराने वाली है साकेता पूरे दिन केंपस में रहे शाम को खास तोर से ये सारा मार धाड़ जो शुरू हुआ क्या कुछ देखा आपने में पूलिस को इतला भी कर दिया था सुभई ही कि देखिए ऐसा ऐसा एक सिचुरिशन कैमपस में डेवलप हो रहा है तो आप लोग यहां का सिक्यूरिटी नकाम में इसको यह करने के लिए तो आप आईए और आप लोगों को मेंटेन कीजिए कि यह लोग जिसको मिल रहा है जो इनको मिल इनके हाथ आ रहे उनको पीट रहा है यह लोग दिन में होस्टेलों में घुसके पीटे है और जब लगा कि मामला स्वड़ा शांत हो गया है जो पीटने वाले लोगों मैं से कुछ लोगों को आप लोगों ने चिनहित किया आपको भी आपके साथ भी कहीं जांगीड यह लोग एकदम फोर्फरंट पे थे इस मारपीट के सिवम चौरस यह नाम का एक और है यह लोग जो सब पतातीकारी है इसके फोर्फरंट पे है कई सारे इनके गुंडे जो है इन्होंने बाहर से बुलाना शुरू किया और जब यह सब हो रहा था तो आज शाम को जेनु टीचर के तरफ से इसी जगाप जहापर अब यह लिए खड़े है एक शांती पूर्ण तरीके से एक पीस धरना एक शांती अपील करने के लिए वायलेंस इक धरने का एक आयोजन किया गया था जहापे बात रखा जैनु स्कूर्ण से अपना बात रखा उर उसके कि पहले हमारा जो निर्ने था कि हम यहीं बने रहेंगे हम इंसे बात करेंगे टीचर्स ने यूमन चेन बनाया ताकि हम लोग के उपर कोई बार ना हो पर इन्होंने दूर से ही पत्थराव शुरू कर दिया और एक होता है कि छोटे-छोटे पत्थर जो है कि आपके सो डराने कोईश कर रहे हैं यह वो पत्थराव नहीं था इसमें बड़े-बड़े पत्थर फेके जा रहे थे और उस पत पहरती गुंड़े बुलाने शुरू कि अलग अलग जगाओ से सुनने में आ रहा है कि इनके डियू के पदातिकारी पी जो है डियू एस्यू के और पुराने डियू एस्यू के लोग वो भी थे यहां पर टीचरों के मारने वो भी आगे थे उन्होंने एक डंडे से मारना पहुत किया शुरू कि यह पथरा और यह दंड़ा मारना शुरू किया तो इधर उधर तितर भीतर हो गया अलग अलग हॉस्टल में जाकर चुपने कोई की पर जैसी स्ट्रूंट हॉस्टल के अंदर गुसे वहां पर तोडफोड की स्टूंट के दर्वाजे तोड़े गुस के मारना यह सब हरकते उन्होंने वहाँ भी की और जब यह सब हो रहा था यह सब ऐसा नहीं है यह करीबन साड़ेश साथ बज़े से लेके नौ बज तक यह सब घटना है हो रही थी यहां के यूनियन ने और स्टुड़ेंट्स ने कंटीनियॉस पुलिस को फोन करने गायब यहां पर फिर नौर्थगेट बनके नौर्थगेट के सामने बजरंग दल का एक बड़ा हुजुम पहुचके वहाँ पर नेता और बाकिसी विल्स सेराटी के लोग थे उनको पीटना शुरू कि उनके साथ बत्तमीजी शुरू की अंदर यह तीन घंटा यह मार दिल्ली पूलिस ने भी मीडिया के कर्मी चुक पर दिखा लौव तो पकरेंद रहे हैं यह तेन घंटा दवे के साथ कि इसमें psychology प्रशाषन जेन Two वाईस चैंसलर और दिल्ली पूलिस fired को उपर से यानि कि ग्रह मंत्राले से यह निर्देश था ग्रह मंत्राले के यह आदेशों पर यह सब चीज हुए है और यह हो रहा है हमकर हमें डराने के लिए जैसे जानियों के भीतर अपनी सिक्योरिटी है आम तोर पे जिसे तमाम जो सेंटरल इन्वर सिटीज होते हैं इस साथ शुरक्षा कर्मियों ने बहुत बतामी जी की है मार पीट की है उनके वर उनसे नहीं हुआ है और पूरा एक ओर्डर से पर हो रहा है ऐसा नहीं है कि यह लोग आके अपने से कुछ कर रहा है यह लोग और से कल इन्होंने जैनियों से प्रेजिदेंट को भी आसौल्ट तरहाल ऐसे कि जामियां, EMU, DU हर उनिवसिटी में इस तरीके का दंगा, इस तरीके का हिंसा करके छात्रों को डराया जाए, दमकाया जाए, और आगे क्या यूजना है, संचिप में उत्तर चाहता है, संचिप में बताऊंगा आपको, कि यह हो रहा है इसलिए ताकि यह करते हुए, एक ग्रिह मंत्रा ले भाज़पा का एक प्लान है, कि जो इनके खिलाफ बोलता है, जो आवाज उठाता है, उन्हें डरा के चुप कि आ जाए, और इसके खिलाफ क्या कि आ जा सकता है, एक ही तरीका है, सारी उनिवसिटी को, सारे तमाम अमन पसंद नागरी लोगों पीटने के लिए, उसे खिलाफ एक साजहा अंदोलन अब शुरू करने का समय आ गया है, ठीक है साकित, हमसे बाचीत करने के लिए बहुत शुक्रिया, दा बिहार मेल के लिए मैं विश्णू नारण, रिशिकेश के साथ,